बॉर्णिंग फ्रेंग्स दिस सुनिल भटनागर जैसा आप जानते हैं कि हम वीडियो के जरीए जो हमारे मन में क्वेश्चन होते हैं को हम रिपलाई करने की कोशिश करते हैं दोस्तों हमने यह देखाया कि जो प्रेंग है उसके कपड़े सनलाइट में और अट्मोस्फियर में कुछ समय बाद अपना रंग छूड़ देते हैं और क्या रीजन है इसका दोस्तों कारण यह है कि जो सन है उससे तो अल्ट्रावाय जो है वह हीट अनर्जी जो है पैदा करती है तो यह दोनों मिलके जो है यह कॉटन पॉलिमर को डिग्रेड कर देती है जब यह ऑक्सिजन मॉश्यर और प्लिटेंग्स जो होते हैं उनके संपर्क में आते हैं एक्मोस्चर जो होता है जो हम हम यूमडिटी की बात करते हैं यह पॉलिमर को डेगडाउन होने में जो पॉलिमर को ब्रेडाउन करने में शिगनिफिकन्ट्ली यह कंट्रिबूट कर तो है। हईड़ूलेटेक रिएक्शन्स जो है काफी होते हैं इसके अंदर शुरू-शुरू में जो ये जो रियक्शन्स होते हैं यह डेग्रेडेशन होता है यह पॉलिमर हाईडरूलेस होता है यह फाइबर का थोड़ा जो है color जो है discolor करने करता है मगर जैसे जैसे समय बीचता जाता है तो यह accelerate हो जाता है और इससे आपने देखा होगा कि जब तक यह तब तक होता रहता है जब कर जो fiber polymer है वो completely जो है breakdown उसका नहीं हो जाता है अगर हम ज्यादातर बात करें ज्यादातर जो pollutants है एर के अंदर यह इस्डिक होते हैं और यह accelerate कर देते हैं fiber breakdown जो है polymer को breakdown करने में क्योंकि जब acid के संपर्क में आ जाता है तो acid hydrolysis जो है वो पैदा होता है और जो cotton जो polymer होता है वो इसको resist नहीं कर पाता है और ज्यादातर आपने देखा होगा कि जो fading जो होता है color textile material के अंदर जो होता है यह कुछ तक जो है यह die molecules जो है यह breakdown हो जाते है फाइबर पॉलिपर सिस्टम में और इसी के कारण जो है फेड होते हैं या cotton fiber पर इसका असर क्या होता है thank you friends have a nice day झाल